Hello traders, welcome to Trendline Stocks. देखिए, एक बहुत लंबा इंतजार आज खत्म हो गया है। आईटीसी के अंदर बहुत लंबे टाइम से कंसोलिडेशन जो मोड था, एक लेवल क्रॉस नहीं हो पा रहा था, उसको आज डिसाइसिवली क्रॉस किया इस स्टॉक ने, वो भी बहुत ही बड़े वॉल्यूम्स के साथ में। एक इंपॉर्टेंट लेवल जो आज इसने अचीव किया है, वहां से एक नई शुरुआत इसके अंदर हो चुकी है और अब इसके अंदर देखिए धमाका देखने को मिल सकता है आपको। और बहुत बड़े टारगेट्स दिए थे जस्ट एक से दो दिन पहले ही कुछ जानी मानी ब्रोकरेज फर्म्स ने, वो शायद अब अचीव होते हुए आपको दिखाई दे जाएंगे। आईटीसी देखिए बहुत ही ज्यादा अंडर वैल्यूड स्टॉक रहा है, जिस हिसाब से इन्होंने परफॉर्म करके दिखाया है, वहां से ये लगता था कि पता नहीं इस स्टॉक के अंदर कभी वो लेवल्स आ पाएंगे जिस लेवल्स की यहां पर उम्मीद जताई जाती थी, एक्सपेक्टेशंस लगाई जाती थी। हमेशा एक लेवल पे जाकर ये अटक जाता था, वहां से देखिए गिर के ये 170, 175 के लेवल्स पर कई बार आ चुका था। लेकिन इस बार कहानी कुछ और है। कोरोना वैक्सीन के चलते मार्केट्स के अंदर बहुत पॉजिटिव सेंटीमेंट्स हैं। हालांकि आज यानी कि 12 दिसंबर को मार्केट्स के अंदर कुछ मुनाफा वसूली भी देखी गई है ग्लोबल मार्केट्स के चलते। बावजूद इसके आईटीसी को लेके मार्केट बहुत ज्यादा गर्म हो चुका है। चलिए सारी चीजें आपको दिखा रहा हूं, लेवल्स भी दिखा रहा हूं और टारगेट्स भी बता रहा हूं आपको। पोजिशनल ट्रेडर्स के लिए खासकर क्या हो सकते हैं आने वाले एक हफ्ते या दो हफ्ते के टारगेट्स, बहुत इंपॉर्टेंट है जानना आप लोगों के लिए, क्योंकि देखिए पहले भी वीडियोस में मैंने आपको जब भी इस स्टॉक के बारे में बताई थी बात, तो मैंने लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स के लिए आपको कहा था और वो लेवल्स बहुत अट्रैक्टिव थे। अगर 200 या उससे नीचे के लेवल्स पर आपने इसको खरीदा होता या खरीदा अभी भी अगर है तो बहुत इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं वो, जल्दी आपको प्रॉफिट यहां पर बुक नहीं करना चाहिए, थोड़ा वेट करना चाहिए। लेकिन अभी भी देखिए जो ट्रेडिंग करना चाहते हैं, पोजिशनल ट्रेड इसके अंदर करना चाहते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा मौका है। तो लेवल्स भी आपको दिखा रहा हूं इसी वीडियो में, तो इंपॉर्टेंट है इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि देखिए अब ये कौन से लेवल्स पर जा सकता है। देखिए यहां पर मैंने आपके सामने लगाया है इंट्राडे चार्ट्स और यहां बहुत क्लियरली आप देखेंगे कि आज की अगर हम लोग बात करें इस बुलिश कैंडल की, जिसने आज लो लगाया था 203 रुपए का, उसने आज यहां पर टॉप बनाया है 213 रुपए के आसपास। बहुत बड़ा मूव आज आईटीसी ने दिखाया है एक ही दिन में। एंड इसके कॉरेस्पॉन्डिंग अगर आप ये वॉल्यूम बार देखेंगे तो भी आपको यहां पता चलेगा कि कितना जबरदस्त वॉल्यूम्स के साथ में ये ब्रेकआउट आया है। अब देखिए मैंने यहां पर एक रेड लाइन, एक स्ट्रेट रेड लाइन यहां बनाई है जिसको मैंने लिखा है क्रूशियल रेजिस्टेंस एट 210। 210 रुपए पर एक क्रूशियल रेजिस्टेंस था इस स्टॉक का, जो यहां पर इस स्टॉक को ऊपर नहीं जाने दे रहा था और बार-बार ये स्टॉक फिसल कर नीचे आ जाता था। हमने देखिए कई बार देखा है इस स्टॉक ने यहाँ पर भी 210 के आसपास पहुँचने की कोशिश करी, फिर उसके बाद एक बार और 210 तक नहीं पहुँचा, लेकिन नजदीक उसी एरिया में आया, लेकिन फिर वहाँ से देखिए नीचे की तरफ आ गया। फिर एक बार 210 की यहाँ पर कोशिश की गई इस स्टॉक के अंदर अगस्त महीने में, लेकिन कभी भी 210 के लेवल्स ऐसे थे उसको क्रॉस करके ऊपर डिसाइसिवली ये नहीं पहुँचा था। और एक अच्छा खासा यहाँ से राउंडिंग बॉटम बनाते हुए आज इस स्टॉक ने, आईटीसी ने बहुत ही शानदार बुलिश कैंडल के सा, साथ में यहाँ पर उस लेवल को तोड़ा है जो 210 रुपए का लेवल है। और अब मैं ये समझता हूँ कि ये लेवल एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह भी आप इसको आने वाले टाइम में देख सकते हैं। ये स्टॉक अब यहाँ से काफी अच्छे लेवल्स दिखा सकता है। टारगेट्स भी मैं आपको बताऊँगा। देखिए सबसे पहले तो देख लेते हैं आरएसआई की पोजीशन, जो कि इस वक्त 84 पॉइंट्स के ऊपर यहाँ पर आरएसआई इसका फ्लोट होता हुआ आपको नजर आएगा। एंड सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि देखिए काफी लंबे टाइम से ये अपने ओवरबॉट जोन के अंदर ही ट्रेड होता हुआ नजर आएगा या उसके आसपास ही ट्रेड होता हुआ आपको दिखाई दे जाएगा। अभी कुछ दिन पहले इसने एक ऊपर की तरफ यहाँ से डायरेक्शन बनाई है, तो क्लियर कट इंडिकेशन है कि मोमेंटम इन लेवल पर बहुत शानदार है, सपोर्ट मिल रहा है इन लेवल्स को, इस आरएसआई यह हमें बता रहा है, और अभी भी ये जो तेजी है जारी रह सकती है। एमएसीडी की बात करेंगे, देखिए एमएसीडी ने जो बेसिकली यहाँ पर एक क्रॉसओवर ये मेंटेन कर रखा है, हिस्टोग्राम्स की जो लेंथ है वो भी बड़ी होती जा रही है, तो ये भी एक बुलिश संकेत यहाँ पर मिलता हुआ दिखाई दे रहा है कि अभी भी ये स्टॉक के अंदर आने वाले टाइम में आपको fresh new targets, fresh new highs बनते हुए दिखाई दे जाएँगे। अब और इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताता हूँ। देखिए ये तो चीज समझ में आती है कि हाँ टेक्निकली ये स्टॉक बिल्कुल ब्रेकआउट इसने दिखा दिया यहाँ पे वॉल्यूम्स के साथ में, और अब एक नई लेवल्स इसमें आने की कोशिश बिल्कुल रहेगी आने वाले ट्रेडिंग सेशंस के अंदर। इसके अलावा भी मैं आपको बताना चाहता हूं, देखिए देखिए यहाँ पर एक आईटीसी एक ऐसी ब्रांड बन चुका है मार्केट्स के अंदर जो अपने प्रोडक्ट रेंज को जबरदस्त तरीके से बढ़ा रहा है। आप देखेंगे टीवी कमर्शियल्स पे बहुत ही अच्छे यहाँ पर इनके टीवी कमर्शियल्स हैं जहाँ पर ये अपने नए नए प्रोडक्ट्स को शोकेस कर रहे हैं लोगों के सामने, एंड मार्केटिंग जो है मार्केटिंग के ऊपर ज्यादा फोकस किया जा रहा है। एक आईटीसी कंपनी जो एक टोबैको कंपनी के रूप में स्थापित हुई थी और टोबैको ही इनका बेसिकली सिगरेट्स ही इनका मेन बिजनेस हुआ करता था, अब वहाँ से कोशिश ये कर रहे हैं कि ज्यादा से ज्यादा एफएमसीजी बिजनेस के ऊपर फोकस किया जाए और अपने आप को ट्रांसफॉर्म किया जाए एक एफएमसीजी कंपनी के रूप में। टॉप 10 nifty50 की टॉप 10 कंपनीज में से आने वाली ये कंपनी बहुत ही जबरदस्त परफॉर्म कर रही है। अब देखिए आपको दिखाता हूं आज कैसा यहाँ पर बिजनेस हुआ है, तो दो सौ तेरह रुपए पंद्रह पैसे पर लास्ट ट्रेडिंग प्राइस दिखा रहा है, ऑलमोस्ट चार परसेंट की तेजी है, सात रुपए पिचहत्तर पैसे की बढ़त के साथ में ये स्टॉक ट्रेड होता हुआ नजर आया, जबकि दो सौ बारह रुपए सत्तर पैसे पे क्लोजिंग दिखाई है।
और 52 वीक हाई की बात करेंगे 247.90 का, बहुत पुराना है, 19 दिसंबर 2019, यानी कि पिछले एक साल पहले इसने ये 52 वीक हाई लगाए थे, जो अब शायद यहां से टूटते हुए नजर आ जाएंगे। 52 वीक लो की बात करें तो एक सौ चौंतीस रुपए साठ पैसे का 52 वीक लो 13 मार्च 2020 को इसने लगाया था। सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी पोजीशन जरा आप देखिए तो साढ़े छह करोड़ से ज्यादा शेयरों के अंदर क्वांटिटी ट्रेड हुई है, जबकि आप देखेंगे यहां पर 2 करोड़ 17 लाख से ज्यादा शेयरों के अंदर आपको डिलीवरी उठती हुई दिखाई देगी एंड अप्रोक्सीमेटली 33% से ज्यादा की परसेंटेज ऑफ डिलीवरी दिखाई देगी। अब देखिए वापस से यहां पर मैं चार्ट्स के ऊपर लेके आता हूं। अब देखिए दो सौ दस रुपए का क्रूशियल रेजिस्टेंस जो है वो इसने क्रॉस कर दिया है। आरएसआई एंड एमएसीडी ने भी बुलिश संकेत यहां पर दे रखा है। और इंपॉर्टेंट है चीज समझना कि जिस हिसाब से इसका 50 डेज का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज ऊपर की तरफ प्रोजेक्ट होता हुआ दिखाई दे रहा है, बहुत जल्द इसके अंदर एक गोल्डन क्रॉसओवर बनने की संभावना आपको दिखाई दे जाएगी। ग्रीन लाइन 200 डेज का ईएमए, ब्लैक लाइन 50 डेज का ईएमए, और जब 50 डेज का ईएमए 200 डेज के ईएमए को ऊपर की तरफ काटता है तो उसको गोल्डन क्रॉसओवर कहा जाता है। पहले भी कई बार डिस्कस कर चुके हैं। तो ये गोल्डन क्रॉसओवर यहां से एक नई ऊंचाइयां इस स्टॉक को दे सकता है। फिलहाल पोजिशनल ट्रेडर्स के लिए मैं समझता हूं 230 रुपए के टारगेट्स इस स्टॉक के अंदर आपको लेके चलना चाहिए। करंट जो अभी इसके अंदर 212 रुपए की आज की क्लोजिंग है, वहां से भी आप इसके अंदर बिल्कुल बाइंग पोजीशंस बना सकते हैं और 230 रुपए का टारगेट आपको बहुत जल्द आते हुए दिखाई दे सकता है। हो सकता है जो मार्केट के अंदर रैली कंटिन्यू हुई है, ये सिर्फ आज जो एक प्रॉफिट बुकिंग का सेशन है, देखिए उसको आपको ज्यादा तवज्जो नहीं देना चाहिए। मैं समझता हूं कि मार्केट्स के अंदर पूरी रैली इंटैक्ट है, अभी भी ब्रॉडर बेस जो है वो अभी भी बुलिश है, तो उसको देखते हुए ये स्टॉक शायद आने वाले एक हफ्ते के अंदर 230 रुपए के लेवल्स के आसपास पहुंच सकता है। पोजिशनल ट्रेडर 230 रुपए के लिए टारगेट कर सकते हैं। आपको जो स्टॉप लॉस लगाना है वो आज की स्थिति के हिसाब से 207 रुपए का स्टॉप लॉस लगा के चलना है। तो 207 रुपए का स्टॉप लॉस लगाइए, करंट 212 रुपए पर बाइंग कर सकते हैं 230 रुपए के टारगेट्स के लिए। और जिन्होंने नीचे के लेवल्स पर बाइंग कर रखी है उनके लिए सिर्फ यही सजेशन है, थोड़ा सा बैठे रहिए अपनी पोजीशंस को होल्ड करके। ये स्टॉक 52 वीक हाई को क्रॉस करेगा, यानी कि 250 रुपए के लेवल्स तक भी पहुंच सकता है दिसंबर मंथ के अंदर ही। तो यहां पर आपको थोड़ा सा इंतजार करना है और बड़े प्रॉफिट मार्जिन्स के लिए। तो देखिए ये है मेरा पर्सपेक्टिव आईटीसी को लेके, जिसके लिए मैं समझता हूं कि काफी अच्छे टारगेट्स यहां पर आने वाले टाइम में आपको आते हुए दिखाई दे जाएंगे। आप डेफिनेटली अपनी स्टडी जरूर करें, अपनी रिसर्च जरूर करें, तभी किसी स्टॉक के अंदर पोजीशंस बनाएं ट्रेडिंग की या फिर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की। मैं मिलूंगा आपसे एक नए वीडियो में नए स्टॉक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, thank you, जय हिंद।